नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चाय की पत्ती को लिक्विड फॉर्म में कैसे आप पौधों में इस्तेमाल करें उसको बताएँगे। हमने 100 ग्राम चाय की पत्ती ली है और उसको एक लीटर पानी में हम भिगो दिए हैं। रात भर हम इसको भिगो दिए थे। ये 15-16 घंटे कम से कम भीगा रहना चाहिए। यदि आप दिन में भिगो रहे हैं तो रात में इस्तेमाल करें और रात में भिगो रहे हैं तो दिन में इस्तेमाल करें। एक लीटर पानी में अच्छी तरह से भीगने के बाद इसको हम डालेंगे। ये हमने ताजमहल की चाय इस्तेमाल की है। आपको पत्ती वाली चाय लेनी है। आप देख सकते हैं ये ताजमहल की चाय है। अच्छी क्वालिटी की आपको चाय लेनी है और यदि पत्ती रहेगी चाय में तो चाय बहुत ही अच्छी खाद बनेगी इससे। इस तरह से आप इसका अपने पौधों में इस्तेमाल करें। और ये अच्छी तरह से कलर छोड़ दिया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कलर है। इस तरह से आप इसको भिगोएँ, हम आपको दिखा रहे हैं बाल्टी में निकाल करके। जितनी अच्छी क्वालिटी की आपकी चाय रहेगी उतना ही अच्छा कलर आएगा। और इसको आपको अपने सभी पौधे में इस्तेमाल करना है। अब हम आपको अपने कुछ पौधों को दिखाएँगे जिसमें हमने इसका इस्तेमाल किया है। आप देख सकते हैं ये हमारा पतली पत्ती वाला क्रोटन का पौधा है। क्रोटन के पौधे कई तरह के होते हैं, हमने तीन चार तरह के लगाए हैं। ये डिफिन बेचिया है, इसकी भी पत्तियाँ बहुत ही स्वस्थ हैं। चाय की पत्ती का इस्तेमाल हम गर्मी के दिन में ज़रूर करते हैं। सर्दियों में तो हम सरसों की खली का इस्तेमाल करते हैं, लिक्विड में या आप ड्राई में किसी भी तरह से डाल सकते हैं। ये सब पौधे इसी तरह से देखभाल करने से बहुत ही स्वस्थ हैं। आपको अपने पौधे में लिक्विड फॉर्म में किस तरह से इसका इस्तेमाल करना है, कितना डालना है, इसके बारे में हम बता रहे हैं आपको। एक लीटर पानी में आपको चाय की पत्ती को भिगोना है, सौ ग्राम चाय की पत्ती। उसके बाद इसमें हम दो लीटर पानी और ऐड किए हैं, कुल मिला के तीन लीटर हो गया। और इसको हम आधा आधा गिलास के लगभग तीन सौ एम एल कह सकते हैं, ढाई सौ तीन सौ एम एल एक एक पौधे में डालेंगे। ये हमारा समी का पौधा है, सूर्यास्त का समय हो रहा है इसके इसलिए इसकी पत्तियाँ अब आराम करने जा रही हैं। थोड़ी सी आपको पतली दिखती होंगी। इस चूँकि ये पौधा मेरा बहुत ही बड़ा है इसलिए इसमें हम थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, पाँच सौ एम एल के लगभग डाल सकते हैं। इसमें हम आपको दिखाएंगे, एक पौधा हमारा ये स्पाइडर का है। सभी पौधों में गर्मियों में हम इसी का इस्तेमाल करते हैं। ये भी पौधा बहुत ही अच्छा हमारा स्वस्थ है। दोस्तों, इस तरह से आप भी अपने पौधे में इसका इस्तेमाल करें और अपने पौधे को स्वस्थ और सुंदर बनाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे हम पौधे के किसी नए वीडियो के साथ आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।